तो यहाँ पर दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Epson के L three two five zero wifi printer को अपने लैपटॉप के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हो। कंप्लीट जानकारी के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों जब भी आपने Epson की अनबॉक्सिंग की होगी तो वहाँ पर आपको ये जो सीडी है, जो डीवीडी है देखने को मिली होगी। ये अभी दोस्तों हर लैपटॉप में नहीं लगती, ठीक है। तो मैं आपको बाहर से इसके सॉफ्टवेयर download करके दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप बिना इस डीवीडी के अपने Epson के प्रिंटर को कैसे सेटअप कर सकते हो। तो कंप्लीट जानकारी के साथ मैं दोस्तों बताने वाला हूँ, तो आपने इस वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखना है। तो बिना टाइम वेस्ट के हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर ब्राउज़र को ओपन कर लेना है अपने लैपटॉप में। कोई भी ब्राउज़र आप ओपन कर सकते हो, ठीक है। एंड आपको यहाँ पर चले जाना है गूगल में। गूगल में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको लिख देना है Epson, Epson मॉडल नेम लिख देना है L three two five zero, ठीक है। एंड यहाँ पर लिख देना है ड्राइवर। ड्राइवर लिख के आपको एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर पहला वेबसाइट ही मिल जाएगा। एंड यहाँ पर दोस्तों आप नीचे भी देख सकते हो बहुत सारी वेबसाइट आपको मिल जाएंगी, लेकिन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप वहाँ पर क्लिक करके भी सीधा इन वेबसाइट पर ओपन हो जाओगे, ठीक है। एंड यहाँ पर दोस्तों मैं पहली वेबसाइट को ओपन करके देख लेता हूँ पहले आप लोगों के सामने। तो जैसे दोस्तों मैंने पहले वेबसाइट को ओपन किया एंड यहाँ पर आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। Then नीचे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ड्राइवर्स का। तो मैं कैमरा थोड़ा आगे कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख जाए। यहाँ पर दोस्तों आपको ड्राइवर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पर दोस्तों आपको दो ड्राइवर्स देखने को मिलेंगे। एक तो ये जो है आपको स्कैनर का, जो आप स्कैन करोगे उसके लिए भी ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि आपके विंडो में इंस्टॉल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैं आपको सिंपल भाषा में बताने वाला हूँ, ज़्यादा हम वो झमेले वाली बातें नहीं करने वाले। तो क्या करते हैं, download के बटन पर क्लिक करते हैं यहाँ पर। एंड यहाँ पर दोस्तों ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना आपको, एक्सेप्ट करना है। एंड ये आपके फ़ोन में, सॉरी लैपटॉप में download होने लग जाएगा। ये लगभग इकसठ एम बी का ये जो है सॉफ्टवेयर होने वाला है, ठीक है। तो इसे download पर क्लिक करेंगे। मैं यहाँ पर डेस्कटॉप पर ही डाल देता हूँ इन दोनों फाइल को। तो यहाँ पर download पर क्लिक किया एंड यहाँ पर बैक जाते हैं। एंड यहाँ पर दोस्तों दूसरा जो है उसको भी हम download कर लेते हैं, उसके लिए हम यहाँ से बैक जाएंगे। तो उसी वेबसाइट पर आपको फिर से आ जाना है यहाँ पर। एंड यहाँ पर दोस्तों आपको जो है आपकी विंडो के मुताबिक यहाँ पर 64 बिट printer driver आ जाएगा, ठीक है। एंड यहाँ पर दोस्तों आपको download पर क्लिक करना है और इसको भी आपने download कर लेना है। तो फिर से यहाँ पर एक्सेप्ट करना है एंड एक्सेप्ट करने के बाद इसको यहाँ पर download कर लेना है। बाकी दोस्तों ऐसा करेंगे, मैं आपको इन दोनों के लिंक, डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ऐसा नहीं है आपको इन वेबसाइट वगैरह वगैरह पर आने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। वहाँ पर इन दोनों को आप क्लिक कीजिएगा एंड वहाँ से सीधा download कर लीजिएगा, ठीक है। एंड यहाँ पर दोस्तों अभी दोनों को हमने I hope download कर लिया है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो दोनों फाइलें यहाँ पर आ चुकी हैं। ये वाली, ये जो है स्कैनर की थी और ये दूसरी वाली जो हमने लास्ट में download की। अभी क्या करते हैं, जो पहली वाली है इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर येस पर क्लिक करते हैं एंड यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा, तो यहाँ पर मैं ब्राइटनेस थोड़ी कम कर लेता हूँ, मुझे लगता है आपको अच्छे से दिख नहीं रहा होगा। तो यहाँ पर दोस्तों ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा, तो आपको यहाँ पर नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर छोटा सा आइकन दिख रहा होगा आपको I accept का, तो यहाँ पर I accept करना है एंड यहाँ पर नेक्स्ट पर फिर से क्लिक कर देना है। ठीक है, इतना करोगे तो आपका ये इंस्टॉलेशन शुरू हो जाएगा एंड इसमें दोस्तों थोड़ा सा टाइम लग जाएगा आपका। यहाँ पर दोस्तों ये इंस्टॉल हो रहा है, इंस्टॉल होने देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे पास फिनिश का ऑप्शन आ गया है, तो फिनिश पर क्लिक करेंगे एंड ये दोस्तों जो ड्राइवर है इंस्टॉल हो चुका है। अभी क्या करेंगे, ये जो दूसरा वाला ड्राइवर हमने इंस्टॉल किया था, सॉरी download किया था, हम इस पर भी क्लिक करेंगे एंड इसको भी येस पर क्लिक करके इंस्टॉल कर देंगे। तो जैसे एफ एफ पर क्लिक करोगे यहाँ पर ऐसा कुछ आ जाएगा अनजिप एंड यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना, ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों फिर से आपको ओके कर देना है एंड आपको यहाँ पर दोस्तों I agree कर देना है। छोटा सा आइकन होगा यहाँ पर I agree वाला, तो I agree करना है एंड फिर से ओके बटन पर क्लिक कर देना है। Then दोस्तों आपके पास फिर से कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, now this printer driver will be installed, please wait. तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। तो अभी दोस्तों आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अगर आप यूएसबी की मदद से कनेक्ट करना चाहते हो नीचे वाले बटन पर क्लिक करोगे और साथ में आपको ये जो यूएसबी मिला था और एक जो पावर अडेप्टर मिला था कुछ ऐसा मिला होगा आपको डिब्बे में, तो इसको क्या करना है, आपने अपने लैपटॉप के साथ इसको कनेक्ट कर देना है और इस वाली साइड को आप अपने प्रिंटर के साथ कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पर दोस्तों मैंने केबल को कनेक्ट कर दिया, देन यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देंगे एंड यहाँ पर दोस्तों आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा एंड यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा प्लीज़ वेट एंड यहाँ पर दोस्तों आपका जो ड्राइवर है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है, तो यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे ओके पर। ओके पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद दोस्तों अभी आपका जो प्रिंटर है वो कनेक्ट हो चुका है। अभी मैं आपको कुछ प्रिंट करके भी इसमें दिखा देता हूँ। अभी दोस्तों यहाँ पर मैंने नोटपैड में लिख दिया है प्लीज़ सब्सक्राइब और मैंने पेज डाल दिया अपने प्रिंटर में। देन क्या करेंगे, यहाँ पर फाइल में जाएंगे एंड यहाँ पर कंट्रोल पी भी दबाओगे तब भी यहाँ पर आपको प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको प्रिंट का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर दोस्तों प्रिंट का ऑप्शन मिल गया और यहाँ पर आपका Epson जो है वो प्रिंटर आ चुका है। एंड यहाँ पर दोस्तों किस पेज कंडीशन में चाहिए इसके बारे में डिटेल में मैं वीडियो एक बना दूंगा, तो वो देख लेना। सिंपली फिर यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करेंगे। प्रिंट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक कमांड चली गई एंड यहाँ पर एक्सेप्ट कर देंगे, एक्सेप्ट कर देते हैं और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो लिखा हुआ आ गया प्लीज़ सब्सक्राइब। ठीक है, तो कुछ इस तरह से आप प्रिंट कर पाओगे अपने प्रिंटर से इसको लैपटॉप को कनेक्ट करके। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया तो नीचे कमेंट कर दीजिए, चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और भी मैंने बहुत सारी वीडियो इस Topic पर बना रखी हैं, तो उनको देखना चाहे तो आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा। Thanks for watching this video guys.